पड़ा।
और जो आशा रही थी वो पैसा पर बिक गई थी। पैसा डॉक्टर को जो दिया जाता है ना उसमें से आधा पैसा उसका था।
हाँ हाँ। Good morning everyone, welcome to our new blog. और अभी लगभग सुबह के दस बज चुके हैं और भाई दिन कुछ इस तरीके से हम लोग के साथ अभी गुजर रहा है ना कि हम आप लोग के साथ शेयर नहीं करना चाहते थे, क्योंकि हम नहीं चाहते हैं यार कि हमारे साथ साथ आप भी परेशान हो। और प्लीज़ गाइस इस वीडियो को शुरू से लेके एंड तक देखिएगा, क्योंकि जो हमारे ऊपर बीत रही है वो हम तो बताएंगे ही बताएंगे, प्लस हम कुछ आप लोगों को, चाहे हम छोटे हों या बड़े हों, लेकिन हम आप सभी के साथ कुछ शेयर करना चाहते हैं कि जो गलती हमारी फैमिली में हुई है ना, जिनके वजह से इतना बड़ा हादसा हुआ है और हम अपनी सिस्टर को खो दिए हैं, वो हम नहीं चाहते हैं कि आपकी फैमिली में से ये सब प्रॉब्लम कभी हो और कभी आप सबको ये फेस करना पड़े। और हम नहीं चाहते हैं कि ये सब गलती कभी आप भी भूल के ये सब गलती दोहराएं, क्योंकि जो छोटी मोटी गलती शायद हमको लग रही है, लेकिन यही छोटी मोटी गलती जो है शायद किसी की ज़िंदगी ख़त्म भी कर सकती है। देखिए हमारी सिस्टर थी जिनका नाम है अंगीरा, जो कि राममिलन भैया की बड़ी सिस्टर थी। और बहुत बुरा लगा यार, बहुत बुरी चीज़ हुई है उनके साथ, जो कि अब का कहें यार, मतलब इसलिए हम घर से बाहर आके इधर वीडियो बना रहे हैं। और आज हमको तीसरा दिन है, तीन दिन से हम राममिलन भैया के साथ में हैं। और कल का जो हमारा ब्लॉग देखे थे ना, जो कि गोविंद भाई हमारा छोटा भाई है, वो हमारे घर आया है, वो तो तीन दिन और पहले का ब्लॉग था, जो कि हम लोग इसी के मैटर में हम लोग अपलोड नहीं कर पाए थे वो ब्लॉग, जो कि कल जाके मैंने उस ब्लॉग को छोड़ा था। चौदह की पंद्रह नवंबर का शूट किया हुआ ब्लॉग तो वो था, और आज है मेरे ख्याल से अट्ठारह नवंबर, ठीक। तो ये अट्ठारह नवंबर दस, आज दस बजे का है टाइम, और इसी टाइम हम लोग शूट कर रहे हैं। हुआ कुछ यूँ था कि पंद्रह नवंबर के, पंद्रह नवंबर रात के रात को ना, पंद्रह नवंबर के रात की ये बात थी कि हम लोग अचानक सोए थे और राममिलन भैया के घर से, कहाँ से फ़ोन आया था राममिलन?
हाँ हाँ। घर से ही एक बजे रात को आया था।
घर से ही एक बजे रात को आया था ना, घर से ही फ़ोन आया था।
हम्म,
पर कौन किया था फ़ोन?
दीदी हमारी की थी छोटी वाली।
छोटी वाली दीदी। इनकी छोटी वाली दीदी फ़ोन की थी और बोली थी कि जैसे अंगीरा दीदी नहीं रही। तो हम उसी रात को हम लोग लगभग एक बजे रात को ही डर गए थे बहुत, मतलब राममिलन रोने लगे। हमारे घर माने मतलब हमारे घर थे उस टाइम राममिलन, और हम लोग बहुत परेशान, नींद नहीं आ रही थी कि यार हम लोग के साथ अचानक ये हादसा हो क्या गया। आपको पूरा फुल स्टोरी हम बताएंगे, बस इस ब्लॉग को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा। आप ये सोच रहे हैं कि आखिर उनको हुआ क्या है, वो भी हम बताएंगे कि क्या हुआ था, कैसे हुआ था और क्या क्या मैटर हुआ था सब कुछ। तो अचानक फ़ोन आया तो हम लोग डर गए थे। फिर कुछ देर बाद, एक घंटे के बाद इनके जीजू का फ़ोन आया था मेरे पास, जो कि इन्हीं के मोबाइल में, और फिर वो बोले कि राम मिलन कहाँ है, तो हम बोले कि राम मिलन के दोस्त बोल रहे हैं। तो बोले कि देखिए कोई बात नहीं है, और ये जो आप सुने हैं लोगों की अंगिरा दीदी नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है, अभी उनकी सांसें चल रही हैं, ठीक है, और वो महाराजगंज हॉस्पिटल में अभी भर्ती हैं। तब जाके थोड़ा बहुत मुझे हमको राम मिलन को राहत मिला कि चलो यार ये घटना कहीं ना कहीं झूठ थी, और हम लोग फिर से एक मन मन में जो है ना उम्मीद जग गई कि चलो मतलब ठीक है, अभी तो सब कुछ मेरे ख्याल से सही हो जाएगा। ऊपर वाले से हम बार बार यही दुआ कर रहे थे कि यार काश मतलब ऐसा हो जाता कि ये जो घटना है वो झूठ हो जाती, लेकिन सच में उस टाइम कॉल आ गया था और बताया गया था कि ये बात झूठ है, और हम यकीन हम लोग कर लिए थे, और सही में ये बात झूठ भी था। अंगिरा दीदी जो हैं अभी उनकी सांसें चल रही थी और लगभग ठीक हो गई थी, हम लोग को ऐसा लगता था, और वो लगभग ठीक ही थी मेरे ख्याल से। एक्चुअली उनके साथ हुआ क्या था कि जान समझ ही सकते हैं कि एक शादीशुदा औरत होती है, हस्बैंड वाइफ होते हैं ना, तो एक टाइम आता है कि डिलीवरी होता है इस औरत का, जो कि डिलीवरी होता है, बच्चे होने वाले होते हैं। तो यही कुछ सिचुएशन था उस दीदी के साथ कि उनका डिलीवरी था, नौ महीना पूरा हो गया था। तो यहाँ से एक हॉस्पिटल ही है, लगभग दस पंद्रह बीस किलोमीटर दूर हॉस्पिटल है, वहीं पे वो गई थी। हुआ क्या था कि यहाँ पर ना राम मिलन भैया के घर लगभग नौ महीने दिन से वो थी, और जब डिलीवरी होने वाला था तो वो अपने ससुराल चली गई, क्योंकि उनके ससुराल वाले बोल रहे थे कि आप हमारे घर आ जाओ, तो वो बोली थी ठीक है, तो उसके हिसाब से वो ससुराल अपने चली गई।
जी सर।
अब ससुराल से वो लोग क्या किए थे ना कि जब डिलीवरी का टाइम आया तो वो लोग लेके गए थे सरकारी हॉस्पिटल में, जो कि हम नाम आपको नहीं बता सकते कि कौन सा हॉस्पिटल है, लेकिन इतना समझ लीजिए कि सरकारी हॉस्पिटल में लेके गए थे। और वहाँ पर जो है ना आशा कोई थी, उस आशे की वजह से मेरे ख्याल से सब प्रॉब्लम क्रिएट हुआ है। तो सरकारी हॉस्पिटल में जब वो आशा लेके गई थी ना, तो वो प्रेशर देने लगी कि आप नॉर्मल डिलीवरी करवाइए, हो जाएगा। और अल्ट्रासाउंड में कुछ ऐसा था ना कि चार किलो बच्चे का वज़न था, लड़के का वज़न जो है वो चार किलो था। और ये सब घटना जब हुआ था ना तो हम लोग को कुछ आइडिया नहीं था, ना ही इनके घर वालों को आइडिया था, ना ही हम लोग को आइडिया था। जब वो अपने ससुराल गई ना तो उनके ससुराल वाले उस सरकारी हॉस्पिटल में लेके गए थे, लेकिन हम लोगों को नहीं बताए थे, ना इनके घर ही नहीं बताए थे कि हम लोग इस हॉस्पिटल में लेके जा रहे हैं। कहीं ना कहीं उनको ये मालूम था कि चलो हम लेके जाएंगे, डिलीवरी हो जाएगी, उसके बाद हम खबर कर देंगे इनको कि भैया बच्चा हो गया है। तो वो क्या किए कि सरकारी हॉस्पिटल में लेके चले गए, पूरा एक दिन वहाँ पे रहे। और अंगिरा दीदी दर्द से बहुत ज़्यादा परेशान थी, और परेशान होने के बाद भी अब समझ ही सकते हो कि उन लोगों को पता नहीं माइंड में क्या था, कि आइडिया नहीं था, कि कुछ समझ नहीं सकते थे, कि एक दिन दर्द सहने के बाद भी वो कोई और हॉस्पिटल में नहीं लेके गए और वहीं पे रुके रहे। और वहाँ पे क्या किए कि छेड़खानी थोड़ा बहुत ये हुआ कि जो नर्सें होती है ना, वो ज़बरदस्ती सोची कि नॉर्मल डिलीवरी हम करवा दें, जिसके वजह से पेट वोट पे थोड़ा सा ज़्यादा उनके दबाव आया था।
फिर जब नॉर्मल डिलीवरी का वहाँ चांस नहीं बना तो उस हॉस्पिटल से लेके वो लोग गए महाराजगंज में। अब महाराजगंज में जाने के बाद से जो कि वहाँ पर जब भर्ती हुई तो वहाँ पर ऑपरेशन किया गया ताकि ऑपरेशन से बच्चा हो जाए। ऑपरेशन कर दिया गया, बच्चा सेफली बाहर आ गया और बच्चे के सिर में थोड़ा सा डैमेज हो गया था, इस वजह से कि ज़्यादा यहाँ पर दबाया गया था, जो कि सरकारी हॉस्पिटल में बहुत ज़्यादा प्रेशर किया गया था नॉर्मल के लिए, जो कि पेट पे ज़रब दिया गया था, जिसकी वजह से माथे पे जो है बच्चे के सूजन हो गई थी, यानी सूजन से थोड़ा बहुत फूल गया था, समझ सकते हो। तो फिर बच्चे को महाराजगंज जब वहाँ से निकाला गया ऑपरेशन करके, तो वहीं पे शीशे में वो भर्ती हो गया। वहाँ पर जब ऑपरेशन हो गया था ना, तो फिर ब्लड जो अंगिरा दीदी है उनका ब्लड नहीं रुक रहा था पेट से, ब्लड ज़्यादा गिरने लगा, नस कोई कट गया था पेट के अंदर से, तो ब्लड रुक नहीं रहा था उनका।
कोई नस काट दिए थे।
फिर वो लोग समझे कि हो सकता है कि बच्चेदानी से प्रॉब्लम है। तो फिर देखो यार, अब हम क्या बोले यार उस डॉक्टर को कि सलाह मतलब किस टाइप के यार डॉक्टर हैं। अब उनकी गलती है कि सरकारी हॉस्पिटल वालों की गलती है, किसकी हम गलती यहाँ पे बताएं कि ब्लड नहीं रुक रहा था, उसके बाद से वो बच्चेदानी जो होती है ना, एक औरत के लिए सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट होती है, वो कट करके वो निकाल दिया गया बाहर बच्चेदानी को, जो कि फिर अगर एक बोला जाए ना तो जिसकी बच्चेदानी निकाल दिया जाए तो दोबारा माँ नहीं बन सकती है। तो ऐसा कुछ सीन हुआ उनके साथ कि बच्चेदानी जो कट करके बाहर निकाल दिया गया। उन डॉक्टरों को ये लगा कि शायद ये बाहर निकाल देने से ब्लड शायद रुक जाएगा, लेकिन उसके बावजूद भी ब्लड नहीं रुका। फिर उन्होंने वहाँ से वो रेफ़र कर दिए थे कि भैया अभी यहाँ से आप लेके जाइए। तो एक दिन तो वो सरकारी हॉस्पिटल में भर्ती रही, वहाँ से कुछ नहीं हुआ। फिर दूसरे दिन गई महाराजगंज हॉस्पिटल में, दूसरे दिन बच्चा हुआ और दूसरे दिन सुबह शायद गई थी और सुबह ही ऑपरेशन भी हो गया था, बच्चा भी लगभग आ गए बाहर। बच्चे को शीशे में अभी भर्ती किया गया है, जो कि बच्चा मेरे ख्याल से अभी सेफ है पूरा। और वहाँ पे ब्लड ना रुकने की वजह से जो है दस बजे रात को वहाँ से रेफ़र कर दिया गया।
दस बजे रात को।
और रेफ़र करने के बाद वो लोग भेज दिए मेडिकल कॉलेज गोरखपुर। अब मेडिकल कॉलेज गोरखपुर जब दस बजे ग्यारह बारह बजे रात को जब वहाँ पे वो लोग पहुँचे ना, तो वहाँ पे लगभग डॉक्टर से ढूंढने में सब कुछ करने में बहुत ज़्यादा टाइम लग गया, जिसके बाद से लगभग दो बजे रात को जाके वो लोग मेडिकल कॉलेज में शिफ्ट हो गए थे। यही ना हुआ था। और फिर सुबह हम लोग को मतलब रात को हम लोग को मालूम पड़ गया था कि हाँ अंगिरा दीदी सही है, सेफ है, अभी सांसें चल रही हैं। जब वो महाराजगंज में थी ना, तो इसके घर वाले, राममिलन के घर वाले फ़ोन कर दिए थे हम लोग के घर पे कि अंगिरा दीदी नहीं है। लेकिन बाद में ऐसा लगा कि हाँ उनकी जब सांसें चलने लगी तो सबको मालूम पड़ेगा नहीं अभी सब कुछ ठीक है। फिर महाराजगंज से मेडिकल कॉलेज में भर्ती किया गया और मेडिकल कॉलेज में जब भर्ती किया गया बारह बजे रात को, तो फिर सुबह हम लोग दस ग्यारह बजे के करीबन जो है हम और राम मिलन अपनी बड़ी वाली गाड़ी से महाराज गोरखपुर हम लोग मेडिकल कॉलेज में आ गए।
गोरख।
वहाँ पे पूरे दिन हम लोग रहे थे।
जाके मिले उनसे, सब कुछ सही था, ऑक्सीजन लगा था और वेंटिलेटर मशीन पे जो है मतलब आईसीयू जिसको बोला जाता है, वहीं पे वो शिफ्ट हो गई थी। डॉक्टर से मैंने भी पूछा कि कोई बात नहीं ना हुआ है, तो डॉक्टर बोल रहे थे कि जब तक ऑक्सीजन लगा है और जब तक ऑक्सीजन हम लोग दे रहे हैं तब तक हम कुछ नहीं कर सकते। जिस दिन वेंटिलेटर मशीन से बाहर आ जाएंगी तब हम आपको बताएंगे कि सही है कि नहीं, अभी कुछ नहीं कहा जा सकता। राम मिलन बाहर थे, राम मिलन बहुत ज़्यादा डर गए थे, जा नहीं रहे थे बार बार मिलने में। बोल रहा था कि जाइए एक बार दीदी से मुलाकात कर लीजिए, लेकिन इनको कहीं ना कहीं लग रहा था कि चलो यार दीदी सही हो जाएंगी। और ये इसलिए नहीं जा रहे थे उनके पास कि एक होता है ना भाई और बहन का, समझ ही सकते हैं जो कि कहीं देख ले तो अचानक मतलब बर्दाश्त ना कर पाए ये सब, इसके वजह से राम मिलन वहाँ जा नहीं रहे थे। मैं बार बार मतलब जाया, डॉक्टर के पूछा उछा सब कुछ, मुझे कहीं ना कहीं लग रहा था कि अब सब कुछ सही हो जाएगा। लेकिन उसी दिन दोपहर को हम लोग पहुँचे थे, पूरे दिन रहे थे और उसी दिन रात को जब सब कुछ नॉर्मल था तो वहीं पे हम लोग खाना वगैरह सब कुछ खा के हम चले गए, हम और राम मिलन गाड़ी के अंदर सोने ही, जो कि हॉस्पिटल से बाहर, मेडिकल कॉलेज से बाहर ही हम लोग गाड़ी पार्क किए थे। सोचे कि चलो यार यहीं पे चल के सो जाते हैं। और अंगिरा दीदी के पास जो थी ना, वो इनकी मम्मी थी और एक कौन कौन सा दोस्त का नाम है,
एक जीजा थे और एक हमारे गाँव का लड़का था।
एक गांव का नाम, एक गांव का लड़का था, और जो अंगिरा दीदी के हस्बैंड थे वो भी थे और इनकी मम्मी भी, तीनों आदमी जो अंगिरा दीदी के पास थे। तो हम लोग सोचे कि चलो अभी होश में है, सब कुछ ठीक है, तभी हम लोग चले गए सोने। बारह बजे रात को हम लोग सोने चले गए और एक घंटा भी सोए ही थे तब तक फिर दो बजे फ़ोन आ गया वहाँ से कि इनके जीजा के कौन फ़ोन किया था,
जीजा नहीं, विशाल फ़ोन किया था हमारे गाँव का जो लड़का था।
जो गांव का लड़का था, विशाल दोस्त इनका था, वही फ़ोन कर दिया था कि जैसे कि अंगिरा दीदी नहीं है अभी। तो एक बाइक हम लोग को मतलब क्या बताएं यार, उस टाइम का समय ही कुछ और था। एक झटका लगा हम लोग को सुन के ये बातें कि यार मतलब ये कैसे हो गया, सब कुछ ठीक होने के बावजूद भी ये कैसे ये प्रॉब्लम आ गई। तब जाके फिर हम लोग बाहर निकले गाड़ी से, और गाड़ी से बाहर निकल के गए वहाँ पे, तो वो लोग क्या किए थे कि ऑक्सीजन मास्क सब कुछ हटा दिए थे और कपड़ा उपड़ा में सब लपेट के और वहाँ पे बेड पे सुला दिए थे उनको, अंगिरा दीदी को, और मतलब वेंटिलेटर मशीन से सब बाहर कर दिए थे। उस टाइम तक मतलब सब कुछ ख़त्म हो गया था, तो इसलिए बाहर कर दिए। फिर हम लोग गए, पर्ची वर्ची बनवाए, उधर राम मिलन अलग रो रहे थे, इनकी मम्मी अलग रो रही थी, और जो घर पे, हमारे घर पे राम मिलन भी है घर पे, सब कोई अलग परेशान था। ये सब सिचुएशन हुई, जैसे तैसे करके हैंडल हुआ, पेपर ऊपर वहाँ से हम लोग लिए। फिर जो है हम लोग वो बुक किए जो है एम्बुलेंस, एक सौ आठ नंबर पर मैंने फ़ोन किया था, तो वो लोग बोले कि मरीज़ अगर बीमार है तो हम लेने जा सकते हैं, लेकिन अगर ठीक हो गया है या फिर ठीक नहीं हुआ है तो एम्बुलेंस उनके घर छोड़ने नहीं जाती है। एक सौ आठ नंबर पे फ़ोन किए तो ये मालूम पड़ा। तो कहीं ना कहीं मुझे ये गलत थोड़ा सा लगा, क्योंकि देखो भाई भारत में इतना कुछ सब कुछ हो रहा है सही है, लेकिन आप खुद सोच के देखो कि एक गरीब व्यक्ति जिसके पास खाने को कुछ नहीं है, वो सरकारी हॉस्पिटल में अगर इलाज करवाने ले जाता है, अगर खुदा ना खास्ता उसके साथ कोई बात हो जाए तो यार घर तक नहीं छोड़ने जाते हैं। ये बताओ उसके पास अगर पैसा ना हो तब कैसे वो अपने, चाहे अपनी फैमिली को चाहे जो भी हो, अगर उसके साथ कोई हाथ कैसे लेके जाएगा। उस टाइम सिचुएशन बहुत ज़्यादा ख़राब थी, जिसके बाद से फिर इनके जीजा आए तो बाईस की तेईस सौ रुपया में एम्बुलेंस, प्राइवेट एम्बुलेंस बुक हुआ और वो एम्बुलेंस लेके गई थी अंगिरा दीदी के ससुराल। फिर हम और राम मिलन बड़ी वाली गाड़ी को लेके चले आए थे इनके घर, और इनके घर आए हम लोग पाँच बजे भोर में। यहाँ आके इनके पिताजी, इनकी भाई और इनकी एक छोटी सिस्टर है, मतलब इनसे बड़ी हैं, अंगिरा दीदी से छोटी थी। सब कोई रो रहा था, जैसे तैसे करके उनको मना के ज़बरदस्ती गाड़ी में बैठा के फिर अंगिरा दीदी के ससुराल हम लोग गए। फिर वहाँ पे पहुँचे हम लोग लगभग छः सात बजे के करीब। इनकी वैसे चार बहनें हैं, जो कि एक बहन अंगिरा दीदी थी जो कि अभी नहीं है, बाकी तीन बहन अभी हैं। तो फिर एक बहन तो सबसे छोटी वाली थी, इनको हम लेके गए थे, एक अंगिरा दीदी तो वहाँ पे थी ही, और फिर गए थे तो बड़ी वाली दीदी को भी लेके वहाँ मतलब उनके घर से आए हम लोग, क्योंकि उनके भी हस्बैंड बाहर रहते हैं। और बाकी एक जो दीदी थी ना, वो अपने हस्बैंड को लेके वहाँ पे चली आई थी। और छः बजे वाल हम लोग लगभग अंगिरा दीदी के ससुराल पहुँच गए थे, और सात या आठ की नौ दस बजे के करीब, नौ दस बजे के करीब ना मिलन उनको लेके चला जाए, मतलब चला गया घाट पे, जहाँ पे क्या बोलते हैं,
हाँ। मुक्ति धाम <coughs> मुक्ति धाम।
हाँ मुक्ति धाम जो होता है, वहाँ पर लेके चला गया गया और वहाँ पे जो है दाह संस्कार जो आखिरी होता है वो सब कर दिया गया। और बाकी उसके बाद से हम रिटर्न आए, और रिटर्न आके मतलब बहुत सिचुएशन ख़राब था। आप समझ सकते हो कि उनकी शादी जो है मात्र दो साल हुई हुई थी, दो साल भी नहीं हुआ था, होने वाला था दो साल, क्योंकि लॉकडाउन के आस पास शादी हुआ था उनका।
अभी दो साल नहीं हुआ था, दो साल होने वाला था।
ये सब सिचुएशन था यार। कल का ये घटना है, कल दाह संस्कार सब कुछ हो गया था और घर आए। अभी भी राम मिलन को हम बाहर लेके आए हैं, हम कोशिश कर रहे हैं कि धीरे धीरे सब नॉर्मल हो जाए, लेकिन मम्मी पापा इनके, इनकी बहन जो हैं और बाकी की दो बहनें और हैं, जो इनकी एक बहन घर पे हैं और दो बहनें और हैं कहीं अपने अपने घर पे। तो ये सब कुछ अभी हर कोई परेशान है, रो रहा है। देखिए एक होता है ना कि एक टाइम से किसी की ज़िंदगी ख़त्म हो जाए वो समझ में आती है, जैसे कि उम्र पूरा हो गया, और एक बिना उम्र के, यानी आप समझ सकते हो हमसे भी छोटी थी वो। और बात रही लड़के की, तो लड़का सेफली अभी है, सेफ है पूरा, जो कि एक हॉस्पिटल में जाके उसको एडमिट करा दिया गया है और शीशे में होता है ना, उस शीशे में पूरा पैक है और वो अभी सेफ है, उसका भी इलाज वगैरह सब कुछ वहाँ पे हो रहा है और बच्चे पे कोई ख़तरा नहीं है। लेकिन यही है कि अंगिरा दीदी अभी हमारे बीच नहीं रही। तो यही सब कुछ कहना हम चाह रहे थे, सोच नहीं रहे थे इसके ऊपर यार ब्लॉग बनाएं, लेकिन आप सबका जब कम्युनिटी पोस्ट किए थे ना तो बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे थे कि दीदी के साथ क्या हुआ, प्लीज़ बताइए, प्लीज़ बताइए। तो मैंने सोचा कि चलो अब जो तो हुआ हुआ, लेकिन चलिए हम बता ही देते हैं कि उनके साथ क्या हुआ। तो यही सब कुछ घटना था। और बाकी कुछ बोलना चाहेंगे राम मिलन?
बोल दीजिए कि आप लोग ऐसा गलती मत करिएगा।
राममिलन भैया मतलब यही कह रहे हैं कि जो हम लोग के साथ हुआ है ना, ये कभी आप लोग के साथ न हो। तो कहना यही, ये भी राममिलन भैया कहना चाहते हैं और हम भी यही कहना चाहते हैं कि देखिए ये आशा के चक्कर में कभी मत पड़िएगा। जो गांव की आशा होती है ना, हम नहीं जानते हैं यार कि कौन सही है कौन गलत है, कौन आशा सही है कौन आशा गलत है, लेकिन हमारे साथ जो हादसा हुआ है उस हिसाब से हम बता रहे हैं कि आशा के चक्कर में मत पड़िएगा। और हंड्रेड परसेंट तो श्योर नहीं बोल सकते कि कहाँ का सरकारी हॉस्पिटल अच्छा है कहाँ का बुरा है। हो सकता है कहीं अच्छा होगा कहीं बुरा होगा, लेकिन जहाँ हम लोग गए थे वो सरकारी हॉस्पिटल बहुत बेकार था। और कहीं ना कहीं अगर हमको टाइम से मालूम हुआ होता या इनके घर वालों को टाइम से मालूम हुआ होता ना, तो हम लोग शायद प्राइवेट हॉस्पिटल का दरवाज़ा खटखटाए होते। लेकिन गलती ये हुआ कि वो लोग सरकारी में लेके चले गए और हम लोग को हम लोग को बताए तक भी नहीं थे। और ये सब सिचुएशन का आज सामना हम लोग को करना पड़ा।
और जो आशा रही थी वो पैसा पर बिक गई थी। पैसा डॉक्टर को जो दिया जाता है ना, उसमें से आधा पैसा उसका था।
हाँ हाँ। जो आशा थी ना, बता रहे ना मिलन भैया कि जो डॉक्टर को पैसा दिया गया था सरकारी हॉस्पिटल में, तो वो लगभग आधा पैसा वो लेके रखी थी, आधा वो रखी थी और आधा जो पैसा है वो डॉक्टर को दिया गया था। ये सब सिचुएशन है यार, कुछ पैसे के लिए डॉक्टर बिक जाते हैं, आशाएं बिक जाती हैं और घर वालों को यार किसी को खोना पड़ता है, क्या करें, यही सब बातें हैं। हो सकता है वीडियो थोड़ा सा लंबा हो गया होगा, इसके लिए सॉरी, लेकिन
बोल दीजिए जितना भी पैसा लगे आप लोग प्राइवेट में लेके जाइए, उसमें एकदम सब सुविधा रहता है।
हाँ सही बात है। जितना भी मतलब आप सबको, आपके घर में अगर ये सब कोई भी ऐसा पेशेंट आए डिलीवरी का, भाई सिस्टर बहन वाइफ कोई भी हो, तो आप कोशिश करिए कि अच्छी जगह दिखाने को। सरकारी का दरवाज़ा तभी खटखटाइएगा जब आपको हर चीज़ मालूम हो, हर चीज़ का आइडिया हो। लेकिन अगर नहीं मालूम है तो पैसा तो थोड़ा लगेगा, लेकिन हो सकता है जान बच जाए उनकी, क्योंकि हम लोग के साथ ऐसा हो चुका है इसलिए हम बोल रहे हैं। तो आगे से आप लोग की मर्जी है, लेकिन इतना ही कहना चाहेंगे कि ये सब जो होती है ना, बहुत रिस्की काम है। और कहीं भी लेके जाइएगा, कुछ भी करिएगा, लेकिन एक सेफ जगह जाइएगा जहाँ पे माँ और बच्चे दोनों सलामत रहें। बाकी गाइस आज के लिए बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच. और थोड़ा सा ऊपर वाले से यही दुआ करिएगा कि इनके घर वालों को जो है थोड़ा सा शांति मिले और दुख सहने की क्षमता हो। चलिए गाइस आज के लिए बस इतना ही, बाय।